तो नमस्कार साथियों कैसे आप सब आसा करते हैं आप सब बहुत यच्छ हो तो इस समय हम मौजूद हैं उस्तार पर्देश के शिब्रामों की निगम मंडी के बाहर और आप लोग मेरे देख पा रहा है इतर जो आलू की विक्री हो रही है वो भी मंडी के बाहर हो रही है यह तो चलिए मेरे साथ बाइब केमेर से बात करेंगे सभी आरतियों वाब बैपारी वहीं और किसान भाइयों से फाइनली आप लोग देख पा रहे हैं इतर एक ट्रक की लोडिंग हो चकी है जो की बिल्कुल निव आलू की लोडिंग हुई है और यह आप लोग देख पा रह उसना है पाले मेरे शाथ और तो हमारे साथ में भाया है वैसमारा यह जने की बहार का नाम जोनी है घ्र कुछ श्लब दिकार हो श्लक करेंगे जानें गे की जो आलू मंटी के बाहार विक्री हो रहा था यह जो अलू था Уलु बिक्री हो तो किस लिए बाहर विक्री हो रहे हैं तो जो अंदर करेंगे तो कितना कमिशन लगेगा इससे पहले क्या था इससे पहले इससे पहले मंदी के अंदर हो तो आप तो चाहें तो आप खाल में कितना होगा नहीं को सब्सक्राइब ऑब करेंग तुर वहीं कितना होगा एंद्राइब यूद्धर नवंबर है और आज कि दिनांक में छाटी आपका जो आप यह लोलो दिखाए था वो किस रेट में बिचा है इसमें पजन लगवा कितना होगा माना चाहिए तो तो नहीं में कितने कट्टे आ जा रहे है इस समय मंडी के अंदर नहीं उतर रहा है मंडी के बहार जो आलू है उतर रहा है आप लोग देख पा रहे हैं इदर एक ट्रक लदा खड़ा हुआ है और सभी किसान भाई किसान भाई को नहीं है तो यह आलू आपने किस रेट में बेचा है अधारा सोग रुपए में प्रत्केटा और इसमें जो बजन होगा कितना होगा किस गाउं से आई हो आप अलमोना से यह कहां पढ़ता है अच्छा फरकावाद जिला में पढ़ता है ना तो फरकावाद मंडी में किस रेट में पिच रहा है आपने बहां क्यों नहीं पेचा सब्सक्रार आपका और यह पास में ता इसलिए ना तो आपने यह आलू पहले ही भुआ किस समय कर दी थी कि अपनी में करीती लिफ्र सितम्बर में कर दी दी तो आपके कितने दिन का लो गया है यह रिया है ।ो महिने में वंदोında में 2 इनी कम आलु था यह थी adalah झाल झाल झाल